सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप ट्वीट लाप लिए हिंडी की कोल भी नए अपडेश को मिस्तावत आए Android यूजर्स साफधान हो जाईए क्योंकि हाल ही में एक नए ट्रोजन ने 140 से जादा देशों में हजारों फेस्बुक यूजर्स का अकाउंट हैक कर लिया है Flytrap एक नए Android मैलवेर है जिसका यूज फेस्बुक अकाउंट को हैक करने और यूजर्स का डेटा कलेक्ट करने के लिए किया जा रहा है साइबर सिक्योरिटी फर्म जिम्पेरियम के अकॉर्डिंग ये मैलवेर, गूगल प्ले स्टोर, थर्ड पार्टी अप स्टोर और साइड लोड़ेड अप्स पर मिलिशियस अप से फैला है रिसोर्चर्स के अकॉर्डिंग, फ्लाइट्राप कुछ ऐसे मोबाइल अप्स में छिपा होता है जो नेट्फलिक्स कूपन कोड, बेस्ट फुटबॉल टीम और प्लेयर के लिए वोटिंग अप्स ओफर कर रही होती है फिर ये Malicious Applications यूजर्स को ये एप्स टाउनलोड करने और लिए ट्रिट करती है जब यूजर्स एप इंस्टाल कर लेते हैं तो ये यूजर्स को इंगेज करने के लिए अला गला क्वेशियंग का आंसर मांगती है और ये तब तक चलता रहता है जब तक कि यूजर्स को Facebook login पेज नहीं दिखाया जाता इसके बाद ये malware यूजर्स को उनके Facebook account में login करने और coupon code या credit collect करने के लिए बोट देने के लिए कहता है और ये सब सिर्फ users को गुमरहा करने के लिए एक चाल है ये malware mobile phone को hack कर लेता है और आपकी Facebook ID, email address, location, IP address और Facebook account से जुड़े cookies information collect करता है Google ने पहले ही malicious apps को Play Store से हटा दिया है लेकिन फिर भी ये third party website पर available हो सकता है इसलिए इस malware से बचने के लिए इन कुछ बातों का ध्यान रखें किसी भी नई app को डाउनलोड करने से पहले anti-malware app का यूज करें जो किसी भी app में होने वाले threat को scan कर सकती है इसके लिए आप सिस्टविक anti-malware app डाउनलोड कर सकते हैं जिसका link description box में दिया गया है Apps को unnecessary permissions ना दे unknown links पर click ना करें ना ही unknown apps डाउनलोड करें अपने facebook account के information third apps को ना दे केवल authorized app और website से facebook login करें किसी ad, email या unrelated app से login ना करें तो आज के वीडियो में बस इतना ही उमीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे like, share और हमारे चानल को subscribe करना ना भूलें